दोस्तो आप अपने बालों को लंबा घना और मजबुत बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो को अन तक जरूर देखे दोस्तो चेहरे की खुबशूरती को चार चान लगाने में बालों का आहम रूल होता है लेकिन खराब लाइबे स्टाइल, खान पाउन और वातावरन के असर्व से भी बाल अचुते नहीं रहे है आजकल कम और में ही लोगों के बाल पकने लगते हैं, ज़रने लगते हैं या पतले होने लग जाते हैं बालों का ज़रना आम समस्या बन गया है सैलोन में अच्छा खैसा पैसा खर्च करने के बावजूद भी इस समस्या से पूरी तरह से छुटकरा नहीं मिल पाता है ऐसे में तमाम महंगे प्रोडक्ट्स के साइट इफेक्ट, बालों की क्वालिटी को और ज़्यदा खराब कर देते हैं अगर आपके साथ भी ऐसी कई समस्या आये है तो आज हम आपके लिए एक देशी उपाय लाए है जो आपके बालों को मजबूत चमकदार और घना बनाने में मददगार साबित हो सकता है दोस्तों इस उपाय को अजमाने के लिए आपको बस एक गिलास चावल के पाणी की जरुत है चावल के अंदर कुछ ऐसे पोसकत तो पाई जाते हैं जो आपके बालों के लिए काफी फायते मंद है इस उपाय को अजबाने के लिए पहले एक कप चावल को अच्छी तरह से तब तक धोए जब तक उसका रंग साफ ना हो जाए फिर धुले हुए चावल में ज़्यादा पानी डालकर पका ले अब चावल के पानी को प्लास्टिक के कंटेनर में डाले और ढखकर 12-24 घंटे के लिए कमरे के तापमान पर रहने दे लेकिन इसे 24 घंटे से ज़्यादा ना रखे नहीं तो यह खराब हो सकता है इस पानी को फ्रीज में श्टोर कर ले और जरुत के हिसाब से उप्योग करें इस पानी को करीब एक सफ़ता तक फ्रीज में श्टोर करके रखा जा सकता है दोस्तो आप चावल के पानी को बिना पकाई भी यूच कर सकते हैं दोस्तो इसके लिए आप एक काँच के गलास में आधा क्लास चावल ले ले और उसमें पाणी डालकर ढखकर 24 घंटे के लिए लवख छोड़ दे फिर उस पाणी का बाल धोने के लिए इस्तमाल करें दोस्तो जब भी आप अपने बाल धोए तो कंडिस्निंग और सेमफू करने के बाद इस पाणी का प्योग करें इसे आप सब्ता में दो या तीन बार या फिर रोज भी प्योग कर सकते हैं चावल के पाणी का प्योग उन जगों पर ज्यादा करें जहां पर आपके बाल कम बचे हैं ऐसी जगों पर पाणी को लगा कर थोड़ी देर हलके हाथों से मसाज करें फिर उस जगा पर पाणी को 5-10 मिनट तक लगे रहने दे फिर धोले कुछ दिनों के बाद आपको बालों में असर नजर आने लगे जाएगा और आपके बाल पहले से कहीं ज़्यादा मजबूत घने और चमकदार दिखने लगेंगे वंगराले बालों के लिए चावल का पाणी काफी फैदेमन साबित होता है क्योंकि ऐसे बाल रुखे होते हैं चावल के पानी में प्रोटीन के मात्रा पाया जाता है जो बालों के रुखेपन को खत्म करने का काम करता है दोस्तो इस पानी का अप्योग करने से आपके बालों का जढ़ना कम हो जाएगा क्योंकि चावल के पानी में amino acid मौजूद होते हैं जहां से आपके सिर पर बाल पतले हो गए हैं वहाँ पर दोबारा बाल उकना सुरू हो जाएगा इस पानी में मौजूद vitamin B, C, E की मदद से बालों की growth अच्छी हो जाती है जोस्तो अगर आपके बाल दो मौई हैं तो इसके लिए भी है, काफी फैदे मंद होता है जोस्तो सर्दियों के मौसर में बालों की चमक गायब हो जाता है या बेजान हो जाता है ज़िए आप चावल का पानी के इस्तमाल करते हैं तो आपका बाल मुलायम और चमकदार हो जाएगा और बाल जड़ों से मजबूत हो जाएगा दोस्तो सर्दियों के मौसर में ठंडी हवाओ के कारण बालों हमेशा ही नमी की कमी रहती है इससे डेनरफ की प्रेसानी भी हो जाती है बहुत सारे लोग इसका इलाज करवाकर ठक जाते हैं लेकिन आप बालों को चावल के पानी से धोते हैं तो आप बहुत ही जल्द फर्क देखेंगे तो दोस्तो अगर आपके बाल भी जड़ रहे हैं या पतले हो गये हैं या चमक गायब हो गया है तो चावल के पानी के इस्तमाल जरूर करें तो दोस्तो जनकारी पसंद आए वीडियो को ज्यादा सिर करें वीडियो को लाइक करें साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ